साथियों नमस्कार, मैं आज आपके लिए एक नया और बेहतरीन केस लेकर आया हूँ। ये जो भैंस आज आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं तो इसको मैस्टाइटिस है। पूरा मैं आपको बताऊंगा कौन से स्टेज का मैस्टाइटिस है और पहले इसमें क्या Treatment किया गया था और अब इसमें हम क्या Treatment करने वाले हैं। पूरा विवरण इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। बट सबसे पहले आप इसके थनों के ऊपर नज़र घुमाएं तो जब इसको मैस्टाइटिस था तो इसके पूरे थन में इन्फेक्शन था, अडर में भी। बट Treatment कराया तो तीन थन तो रिकवर हो गए, बट एक जो थन है वो काफ़ी लार्ज साइज का है, इसमें काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग है, पेन है और ये जो स्वेलिंग है ये नहीं ठीक आ रही है। मतलब कि मैं, इन्होंने इंजेक्शन वगैरह भी लगवाए बट ये नॉर्मल नहीं हो पा रहा है। तो ये जो केस है ये क्रॉनिक स्टेज का थनैला रोग हो गया है। अब इसमें दिक्कत क्या पता भी क्या है, दिक्कत ये है कि अगर इसका हम इलाज नहीं करते हैं तो भैंस में टॉक्सिसीमिया के कंडीशन बन जाती है, थन से टॉक्सिसीमिया के चांसेस बन जाएंगे और फिर एनिमल को कंडीशन जो है उसकी ख़राब हो जाएगी। तो इसका मैं पूरा आपको बताऊंगा कि इसमें हमने क्या Treatment किया, कितने दिनों का Treatment किया, कौन से इंजेक्शन लगाए, पूरा आपको बताएंगे प्रैक्टिकली। और इस वीडियो को आप एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट पर डे लाते रहते हैं। और हमारा जो मकसद होता है वो सिर्फ आपको नॉलेज देना होता है। आप वीडियोस को देखकर ऐसा कुछ भी घर में ट्राई करने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जब ओनर से मैंने सारे पैरामीटर इसके चेकआउट किए, टेम्परेचर वगैरह और उसके साथ ही खाना पीना कैसा है, पूरी हिस्ट्री ली, पहले इसमें कौन-कौन सी मेडिसिन यूज़ में लाई गई है, क्योंकि जो पहले इसमें यूज़ की गई मेडिसिन है वो हम दोबारा से इसमें नहीं लगाएंगे। इसका जो Treatment है वो हम नए तरह से करेंगे ताकि इसका जो रिकवरी है वो जल्दी हो जाए, क्योंकि इस भैंस को अब हमें जल्दी से तीन दिन में रिकवर करना है। तो उसी तरह का जो है वो इसमें Treatment भी किया जाएगा। और ये जो थन आप देख रहे हैं इसमें स्वेलिंग है, भैंस को पेन है, इससे दूध तो निकलता है, जब इसको मिल्किंग करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पेन होती है और पशुपालक भाई को इस भैंस का दूध निकालने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, क्योंकि लंबे समय का है, क्रॉनिक केस का मैस्टाइटिस है, तो इसको रिकवर होने में काफ़ी ज़्यादा समय लग गया, बट एक थन जो है वो रिकवर नहीं हो पाया। अब हम इसमें क्या इलाज करेंगे, तो मैं बिल्कुल आपको Treatment यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो Treatment इसमें हमने एंटीबायोटिक के तौर पर एनरोफ्लॉक्सासिन का इंजेक्शन यूज़ में लाया, ठीक है। एनरोफ्लॉक्सासिन का जो इंजेक्शन है वो यहाँ पर इसको पंद्रह एम एल पर डे के हिसाब से यूज़ में लाया गया, ठीक है, लगातार तीन दिन तक, और वो भी डीप इंट्रामस्कुलर रूट से।
दूसरा जो यहाँ पर हमने इंजेक्शन लिया वो लिया फ्लूनिक्सिन मैग्लोमाइन का, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छा स्वेलिंग और पेन के लिए बहुत ही बेहतरीन इंजेक्शन है। तो वह भी इसको हम यहाँ पे 15 M L deep intramuscular route के माध्यम से जो है वो यूज़ में लाएंगे तीन दिन तक। उसके साथ ही तीसरा जो यहाँ पर इंजेक्शन है वो है एविल का इंजेक्शन, जो कि इसको 10 एम एल इंट्रामस्कुलर रूट से लगाएंगे। यहाँ पर हमने मल्टीविटामिन का जो इंजेक्शन है उसका भी यहाँ पे चयन किया है, जो कि इंटाविटा के नाम से आता है, जिसमें कि विटामिन्स होती हैं। तो वो इसको यहाँ पे पाँच M L deep intramuscular route के माध्यम से लगाया जाएगा।
ये जे injection लगाना ना।
करें कल्ले जी गल्ला ना।
यहाँ पर मैं आपके साथ एक और बात शेयर करना चाहता हूँ कि यहाँ पर इसको क्या किया गया है कि जो मैग्नीशियम सल्फेट आता है, जो मैगसल्फ के नाम से आता है, उसको भी यहाँ पे इसके थनों में अडर के ऊपर लगाएंगे ताकि जो स्वेलिंग है, पेन है, क्योंकि ये जो Treatment मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ ये अभी इसमें किया जाएगा और लगातार तीन दिनों तक। और ये आप वीडियो में देख रहे हैं कि इसको यहाँ पे हम इंजेक्शन दे रहे हैं। तो धीरे-धीरे जो रिकवरी है वो पशु की हो जाती है, कोई भी घबराने वाली बात इसमें नहीं होती है। तो साथियों, ये जो Treatment है ये हम लगातार तीन दिनों का करेंगे। और पशुओं में मैस्टाइटिस की जो कंडीशन होती है, ऐसा नहीं है कि जब नई ब्याई हुई जो भैंस होती है, गाय होती है, बकरी होती है, उन्हीं में ये कंडीशन होती है। मैस्टाइटिस जो रोग है ये कभी भी पशु में हो सकता है अगर आप अपने शेड में साफ़ सफाई नहीं करती हैं, क्योंकि जो बैक्टीरिया है वो आपके पशु में कभी भी आ सकता है।
जे बजे महीने लगाना ना फिर।
तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर।